आप सबको हम बड़े दुख भरी मन से ये बताना चाहता हूँ कि voting process अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। जो लास्ट पोर्शन का outgoing AAPSU executive member का जो वोटिंग मारना था, वो प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है। सिंपल सा रिप्लाई दिया था कि एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 23 उसका हिसाब से outgoing एग्जीक्यूटिव को वोटिंग राइट मिलता है। तो आप उसको बेकार ओपोज मत कीजिए, क्योंकि शुरू से
लाइक बहुत ज़्यादा रात हो गया, फिर भी स्टिल लाइक अभी कमेटी कमेटी की तरफ से अभी तक का क्या अपडेट है? आप लोग का जो काउंटिंग प्रोसेस था अभी आगे जाएगा या उसको उसका अपडेट क्या है, प्लीज़ हमें बताइए।
आप सबको हम बड़े दुख भरी मन से ये बताना चाहता हूँ कि voting process अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। जो लास्ट पोर्शन का outgoing AAPSU executive member का जो वोटिंग मारना था, वो प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है। उसका ब्रेकडाउन होने का कारण जो है वो प्रोसेस का ये कुछ कुछ ये जो कॉन्टेस्टिंग कैंडिडेट लोग ने एप्लीकेशन दिया था कि वो outgoing candidate executive member को वोट मारने देना नहीं है, तो उसको हम सीधा सिंपल सा रिप्लाई दिया था कि एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 23 उसका हिसाब से outgoing एग्जीक्यूटिव को वोटिंग राइट मिलता है। तो आप उसको बेकार ओपोज मत कीजिए, क्योंकि शुरू से आप लोग भी बोला था कि ये बुक के हिसाब से चलना है, उसे बाहर नहीं चलना है। तो हम शुरू से ही एज इलेक्शन कमिश्नर बुक के हिसाब से ही फॉलो किया है। जहाँ जहाँ मैं ब्रेक डाउन है, मैं अपना तरफ से पूरा मेहनत किया है उसको रिजॉल्व करने के लिए, और इसमें भी हम क्लियर कट समझाया था कि नहीं होगा। लेकिन शाम को अचानक जब ये outgoing executive member आ रहा था, कुछ प्रेसिडेंट कॉन्टेस्टिंग कैंडिडेट ग्रुप लोग और कुछ एग्जीक्यूटिव मेंबर लोग जाने नहीं दिया उसको। फिर भी हम जाके रिक्वेस्ट किया, और इवन ये जो उसका एनरोलमेंट लिस्ट है outgoing एग्जीक्यूटिव का, इवन हम दिखाया कि आप लोग किसको मारने देना चाहता है, किसको देना नहीं चाहता है, जबकि ये रूल का बाहर है। इतना तक हम कंप्रोमाइज़ किया है। तो उन लोगों ने सेलेक्ट कर दिया इसको इसको मारने देना है, हम उतना भी एक्सेप्ट कर लिया, उतना भी एक्सेप्ट कर लिया। अब जब यहाँ पहुँचा है, यहाँ पहुँच के फिर कैंडिडेट लोग का पोलिंग एजेंट जो फिर यहाँ में कहने शुरू हो गया कि हम outgoing एग्जीक्यूटिव मेंबर को वोट मारने नहीं देगा। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन बुक में क्लियर कट लिखा है कि outgoing executive member vote मारना है बोल के। तो उसमें थोड़ा ये हो गया, बहस हो गया। तो मेरा वॉलंटियर लोग जाके कुछ प्रॉब्लम हो सकता है बोल के सामने जाके करा हुआ, तो वो लोग देखा है तो हल्का फुल्का तोड़ फोड़ किया है, उसमें ज़्यादा बड़ा बात तो नहीं है। तो उसका बाद वो लोग बोला कि हम लोग boycott करता है। तो ये हम बाहर में था, हम आए, हम समझाया कि देखो बुक का हिसाब से चलिए ना, ऐसा मत कीजिए आप लोग ना, बुक का हिसाब से चलिए। तो वो लोग बोला कि हम लोग वॉकआउट कर ला अगर आप AAPSU एग्जीक्यूटिव मेंबर को outgoing को वोट मारने देगा। तो लास्ट में हम सोचा आप लोग वॉकआउट करने से अच्छा माहौल गर्म हो रहा था तो मैं ही वॉकआउट कर लेता हूँ, आप लोग ही इलेक्शन करा दीजिए बोल के हम निकाल गया। तो उसी के साथ हम डीसी को एक लेटर लिख दिया। डीसी को ये लेटर लिखा है कि यहाँ आर्टिकल 23 का ब्रेकडाउन हो रहा है AAPSU कॉन्स्टिट्यूशन बुक का, तो जब तक ये रिजॉल्व नहीं होगा पोलिंग एजेंट पार्टी भी, कैंडिडेट पार्टी भी कोर्ट पे जाइए और जो outgoing एग्जीक्यूटिव मेंबर है वो भी कोर्ट पे जाइए और वहाँ से order लेके आ जाइए। अगर order आप लोग लाएगा कि outgoing लोग वोट नहीं मारना है तो हम मारने नहीं देगा, और outgoing एग्जीक्यूटिव अगर कोर्ट से order लेके आते हैं उन सभी को वोट मारने देना है, मैं वोट मारने दूंगा। यही मैं डीसी से रिक्वेस्ट करके मैं मजिस्ट्रेट का हाथ में उसको सील करके बॉक्स को हैंड ओवर कर दिया। टिल फर्दर ये कोर्ट से वो लोग ये चीज़ को, मसला को दोनों पार्टी सॉल्व करके नहीं आ जाता है, क्योंकि हमको तो बुक फॉलो करना है और अब ज़बरदस्ती फॉलो करने नहीं देगा बोलने से वो हम कैसे उसको मानेगा। और पोलिंग एजेंट का काम असली सच में होता है कि जो एनरोलमेंट लिस्ट है उसको देखना है, वो नाम, जो नाम है वो नाम का आदमी सही आया है क्या, उसको चेक करना है। लेकिन यहाँ पोलिंग एजेंट लिस्ट को पूरा बंद करके बोलता है कि outgoing executive member vote ही नहीं मारना है, ये हम एक्सेप्ट नहीं कर सकता ऐसे इलेक्शन कमिश्नर। तो इसीलिए मैं इसको इलेक्शन को होल्ड किया हूँ, टिल फर्दर मजिस्ट्रेट का हाथ में हैंड ओवर किया है, और टिल ये रिजॉल्व प्रॉब्लम जो फर्दर रिजॉल्व जब तक नहीं होगा तब तक के लिए हम इसको होल्ड पे रखा है। Thank you.
ये को, कौन सा ये जो पोलिंग एजेंट जो था, किसका पोलिंग एजेंट जो है?
नहीं, देखिए, दे, देखिए, ये पार्टिकुलर बोलना तो ठीक नहीं है, मैं बोलूँगा भी नहीं ऐसे इलेक्शन कमिश्नर।
पर्टिकुलर
मैं सिंपल में आपको बता दिया हूँ, तो मैं किसी को पर्सनली मैं पिन आउट नहीं करूँगा, ये ठीक नहीं है ऐसे इलेक्शन कमिश्नर, क्योंकि मेरा पिन आउट करना मतलब उसका बदनाम भी होगा, तो वो कैंडिडेट खुद समझ जाएगा है कि नहीं, कौन है नहीं है, वो पोलिंग एजेंट खुद भी समझ जाएगा कि वो खुद है कि नहीं है, बस उसी का साथ में।
ये पोलिंग
सर, आप लोगों के पास कुछ और ऑटो वो पावर नहीं होता है कि कुछ अथॉरिटी, क्योंकि अभी अगर ऐसे करता है तो लाइक बहुत समय लग जाएगा कोर्ट काफी समय लग
नहीं, मेरा पास नहीं, नहीं, देखिए, मैं इत- आप देख रहे हैं ये इलेक्शन प्रोसेस बहुत लंबा चला है। आज मैं आज हमको दो डिस्ट्रिक्ट और एक बीएसयू को मारने के लिए हमको दिन भर लग गया, क्योंकि वहाँ प्रॉब्लम था, उसको रिजॉल्व करते करते दोनों पार्टी को रिजॉल्व करते करते हम सक्सेस हुए, हम बहुत खुश हुआ। आज मेरा इलेक्शन ख़त्म हो जाएगा, एटलीस्ट हम काउंटिंग शुरू कर सकता है, लेकिन लास्ट मोमेंट पे ये नहीं हुआ, ये प्रॉब्लम का वजह से।
सर, अगर ये vote cast के लिए जो फॉर्मर लीडर लोग को है AAPSU का, उसको कितना मेंबर लोग को vote cast के लिए राइट दिया जाएगा अगर मिलता तो?
मिलता तो ये बुक का हिसाब से वो अप्लाई करेगा, कोर्ट से जो order देगा उसी में मैं मारने दूंगा। मैं अभी पर्टिकुलर में नहीं बोलूँगा कितना है, वो लोग अपना हिसाब से कोर्ट ऑर्डर अप्लाई करेगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा है outgoing एग्जीक्यूटिव मेंबर मारना है, Central Executive मेंबर। तो अभी ये लोग कोर्ट में कैसा अप्लाई करता है ये लोग जानता है, वहाँ से जो order आएगा वही चलेगा। इससे फर्दर में
रिस्पॉन्ड को लाइक वो प्रोसीजर थोड़ा लंबा होता है, फिर वेट करना पड़ेगा, तो और भी सिचुएशन।
हम्म, हम्म। तो let's see, court, let's see, situation तो कुछ आना नहीं चाहिए, क्योंकि बैलेट बॉक्स सेफ है, सिर्फ वही प्रॉब्लम है। अगर उसमें कोर्ट फैसला उनके फेवर पे देता है वो सिर्फ वोट मारना है, और दूसरे के फेवर पे देता है तो वो वोट नहीं मारेगा वो, उसके बाद काउंटिंग शुरू हो जाएगा।
सीबीएस लोग ने भी बहुत वोट मारा है, लेकिन AAPSU फॉर्मर ये जो केयरटेकर को ही क्यों मना कर रहे हैं ये लोग इतना? उसको तब तो क्यों पहले मना?
नहीं, इसको मेरा पास इसका आइडिया नहीं है, ये तो कैंडिडेट और उसका एजेंट ही जाने।
अभी कोर्ट का order को लेके वहाँ का जितना polling एजेंट लोग है, कैंडिडेट लोग ने मतलब एक्सेप्ट किया ये बात को लेकर के बात को कोर्ट में ही ले जाएगा, वो एक्सेप्ट कर दिया
नहीं, वो एक्सेप्ट नहीं किया, वो तो मान ही नहीं रहा ना, मारने नहीं देगा। इसीलिए हम बोला है कि आप कोर्ट चला जाइए, order लेके आइए, मैं आपका बात मान जाऊंगा, क्योंकि मैं अभी उनका बात मान जाऊंगा तो हमको काउंट करना पड़ेगा, लेकिन मैं बात नहीं मान रहा हूँ। और outgoing एग्जीक्यूटिव से भी बोल रहा हूँ कि आप लोग भी कोर्ट चला जाइए, क्योंकि मेरा हिसाब से, कॉन्स्टिट्यूशन का हिसाब से आप लोग का सही है। आप order लेके आ जाइए, वोट मारिए, बस काउंटिंग शुरू हो जाएगा। हाँ, thank you.
Thank you.